आज हम चलेंगे आदिल भाई की दुकान पे जहां पर आदिल भाई मुरादावादी बिर्यानी बनाते हैं वाह वाह मज़ा आने वाला है दोस्तों क्योंकि आदिल भाई की जो ये बिर्यानी का टेस्ट है बहुत ही मस्त है हम आचुके हैं आदिल मुरादावादी की दुकान पे और ये बहुत ही अच्छे अच्छी बिर्यानी बनाते हैं जो की हैं लखनो में सीतापुर रोट पे तो आए हम आदिल भाई से बात करते हैं आदिल भाई आईए आदिल भाई ये बताएं कि आपकी ये जो बिर्यानी की शौफ है कफ से है ये लखवा कि इसको तेरा साल हो गया यहां पे इससे पहले कौन बैठ चा था तुमार पे नई शुरू से हम भी बैठते हैं मतलब पहले साथ में मामुत है अब वहालग अलग कर लिया इस ना चीज भीस होता है और बहुत अच्छा टेस्ट होता है और उसके बाइसे जो मतलब यह पक्वान है, यह क्या यह लखनऊवा पक्वान- है यह जै Finding लोगों को बताना जरूरी है कि लोग कहेंके लखनऊ में मुरादबादी तो यह क्या है डिप्रधक मतलब क्या है बता हो कि वहां की विर्यानी यही कहलाती है लखनाओ वाली अलग होती है और यह अलग होती है यह खड़े मसालों से त्यार होती है जी इसमें कोई पिसा मसाला नहीं पड़ता है यह सब खड़े मसालों जैसे की गोस्त को उबाल उबाला जाता है या आप अच्छा तरीके से मसालों क गुजरास से आये हुए है और यहां पर इन्हों ने खाना खाया है इनसे पूछते हैं कि इनको कैसा लगा खाके यहां पर खाना हुए हम्दिल्ला खाला बहुत बहुत खाना चाहे है कॉंडड़ी में और बहुत कम रीट में वाइसे इस समय लगबग हो रहा है साड़े और रात में मान के चलिए साड़े ग्यारा बारा बज़े तो और जो यह बिर्यानी बनने का जो सिल्सिला है अंदर वाल आपके माँ थोड़ी छोटी सी सक्रिया मतलब जगा है उसी में अब यू समलो की लखनो जैसे सहर में बड़े सहर में इतना स्पेस नहीं होता है वो भ अधर कम भी पड़ जाती है इधर बनती भी रहती है रात के दुपन नारी में तो अकसर खतम ही हो जाती ही जल्दी जी अरे मान के चलिए बारा बच जाता है बारा के पार भी हो जाता कभी-कभी आज कल